नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। आम आदमी पार्टी के अंदर एक के बाद एक कंफ्यूजन पैदा हो रहा है। एक नहीं, कई कंफ्यूजन आम आदमी पार्टी के अंदर अचानक से पैदा हुआ, जिसकी वजह से विधायक अलग कंफ्यूज हैं कि अब किनके साथ दिखाई पड़ना चाहिए, किस नेता के घर पर मिलने के लिए जाना चाहिए, किस मीटिंग में पार्टिसिपेट करनी चाहिए और किससे दूरी बनाए रखना जरूरी हो गया है। दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी के अंदर एक कंफ्यूजन अरविंद केजरीवाल की भूमिका को लेकर है, उनके सीएम पद पर बने रहने को लेकर है। तो तीसरा कंफ्यूजन इस बीच और पैदा हो गया है और वो है मनीष सिसोदिया की नई भूमिका को लेकर। क्या मनीष सिसोदिया इस बीच सरकार चलाने की कोशिश करेंगे या फिर संगठन में बड़ी भूमिका निभाएंगे? और अगर इन दोनों जगह पर उनकी भूमिका को स्पष्ट कर दिया जाए तो फिर अरविंद केजरीवाल को लेकर कंफ्यूजन होगा कि क्या अरविंद केजरीवाल की सहमति इन बातों पर मिल रही है। इसलिए विधायक एक एक करके उस कंफ्यूजन के दौर में हैं और मीटिंग से पहले परेशान हो रहे हैं, क्योंकि मनीष सिसोदिया मीटिंग तो लेंगे, विधायकों के साथ बैठक करेंगे और साथ ही कारपोरेटर के साथ भी बैठक करेंगे। संगठन में बड़ी भूमिका निभाने की कोशिश हो रही है, लेकिन ये भूमिकाओं की अदला बदली के कारण विधायक और बड़े नेता तक कंफ्यूज हैं, क्योंकि अरविंद केजरीवाल जो कि अभी जेल के अंदर हैं, अभी भी चीफ मिनिस्टर का पोस्ट धारण किए हुए हैं, अपने पास रखे हुए हैं। और यही वजह है कि वो पूरी तरीके से मनीष सिसोदिया की भूमिका को बदल दिया है। ये अरविंद केजरीवाल के तिहाड़ से फरमान है, जिसके कारण पार्टी के अंदर घमासान है और 20 से ज्यादा ऐसे विधायक हैं जो कि बगावत पर उतारू हो गए हैं। उन्हें लगने लगा है कि ये मनीष सिसोदिया, Sanjay Singh, अरविंद केजरीवाल और संदीप पाठक, दुर्गेश पाठक के बीच वो ऐसे पिस चुके हैं, एक के साथ जाते हैं दूसरा परेशानी खड़ा कर देता है। और यही वजह है कि अरविंद केजरीवाल इस कंफ्यूजन में चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द वो जेल से बाहर आए, क्योंकि अब तक आम आदमी पार्टी में जो होता रहा, अरविंद केजरीवाल जब आम आदमी पार्टी के मुखिया बने थे और उसके बाद दिल्ली की सत्ता उनकी पार्टी को मिली, तो उन्होंने एक नया तरीका ईजाद किया और वो तरीका था कि सरकार को अपने कंट्रोल में रखने के लिए चीफ मिनिस्टर का पोस्ट उन्हें चाहिए, लेकिन पार्टी के संगठन में अपनी बड़ी भूमिका निभाने के लिए उनको पार्टी का मुखिया का पद भी चाहिए। लेकिन दूसरी बात यह है कि मनीष सिसोदिया उस समय एक्टिवली अरविंद केजरीवाल के साथ साथ दिखते थे, तो ऐसे में जरूरी हो गया था कि केजरीवाल मनीष सिसोदिया को भी कोई बड़ी भूमिका दे। इसलिए मनीष सिसोदिया को भूमिका को लेकर उस समय अरविंद केजरीवाल के मन में यही आया कि हम संगठन में अधिकारों का बंटवारा नहीं कर सकते, हम संगठन के ऊपर पूरा कब्जा बना के रखेंगे ताकि कभी भी कोई ऐसी परिस्थिति आए जो कि कुमार विश्वास के साथ आया, जो कि प्रशांत भूषण के साथ आया, जो कि योगेंद्र यादव के साथ आया या फिर प्रोफेसर आनंद कुमार के साथ आया। ऐसे कई नेता हुए आम आदमी पार्टी के फाउंडर मेंबर में से जो अरविंद केजरीवाल से अलग होकर अपना अलग रास्ता अपना लिए और योगेंद्र यादव ने तो पार्टी भी बनाई। लेकिन वैसी स्थिति में अगर संगठन की जिम्मेदारी इन नेताओं में से किसी के पास होता, यानी कुछ क्षेत्र के लिए ही होता, अगर दिल्ली के दो तीन डिस्ट्रिक्ट के संगठन की जिम्मेदारी ही होता तो उन जगहों पर आम आदमी पार्टी यानी कि केजरीवाल की पार्टी को वो नुकसान पहुंचा सकते थे। इसलिए अरविंद केजरीवाल एक ऐसा नेता है जिसको किसी के ऊपर भरोसा नहीं, अपने आप पर भी भरोसा वो बड़ा मुश्किल से कर पाता है। इसलिए उसने क्या किया कि मनीष सिसोदिया को संगठन की नहीं बल्कि सरकार की जिम्मेदारी दी। और सरकार की भी कैसी जिम्मेदारी कि आप प्रशासनिक चीजें देखो, आप मंत्रियों के साथ कोऑर्डिनेट करो, आप पॉलिसी मेकिंग संबंधित काम देखो और फिर उसका अप्रूवल तो चीफ मिनिस्टर होने के कारण हमसे ही लेना पड़ेगा। इसलिए ऐसी स्थितियों में आप संगठन नहीं बल्कि सरकार में अपनी भूमिका निभाते रहो और यही मनीष सिसोदिया करते रहे। छोटे-मोटे काम संगठन के जो होते थे उसमें सिर्फ दिखावा मात्र था, लेकिन अरविंद केजरीवाल संगठन पर पूरी तरीके से कब्जा करके रखा। नए-नए नेता जो उनके विश्वास पात्र थे, यानी दुर्गेश पाठक जैसे नेताओं को बड़ी जिम्मेदारी दी, लेकिन मनीष सिसोदिया या Sanjay Singh को कभी बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी, क्योंकि उसे विश्वास नहीं है, किसी के ऊपर विश्वास नहीं है। हालांकि उन लोगों पर विश्वास नहीं होने के कारण भी इतना जानता है कि इसकी कोई औकात नहीं। दुर्गेश पाठक, दिलीप पांडे जैसे लोगों की कोई औकात नहीं है राजनीति में, अगर वो अरविंद केजरीवाल के साथ छोड़कर अलग-अलग जाते हैं तो। उसी तरीके से आज संदीप पाठक है जो कि राज्यसभा का सदस्य, लेकिन अरविंद केजरीवाल इस बात को जानते हैं कि संदीप पाठक राजनीति में कोई नाम नहीं है, मीडिया में भी कोई ऐसा हाईलाइटेड चेहरा नहीं है, इसलिए अरविंद केजरीवाल ने उसे अपने साथ रखा है। लेकिन मनीष सिसोदिया जैसे नेताओं के ऊपर उनका हमेशा कंफ्यूजन रहा और इसलिए पहले सरकार की जिम्मेदारी दी ताकि सरकार के कामों में वो अपना बिजी रहे और संगठन के जो काम है, संगठन में भूमिका केवल अरविंद केजरीवाल की रहे, किसे अपॉइंट करना है, कहां पैसे भेजना है, किन राज्यों में चुनाव लड़ना है, वहां का संगठन कैसे बनाना है, किसको कितना अधिकार देना है, ये सारी चीजें अरविंद केजरीवाल खुद देखता रहा। लेकिन अचानक से क्या हुआ कि ये पूरी भूमिका बदलनी पड़ गई, क्योंकि मनीष सिसोदिया को जमानत मिली, जमानत के बाद वो जेल से बाहर आया और जेल से बाहर आने के बाद ऐसा माना जा रहा था कि जिस तरीके से हेमंत सोरेन को जब जमानत मिली, जेल से बाहर आने के बाद सबसे पहले ये माना गया कि वो सीएम की कुर्सी फिर से हथियाएंगे और उन्होंने किया भी ऐसा ही। तुरंत ही चंपई सोरेन को बुलाया, मीटिंग बुलाई और फिर गवर्नर से सहमति ले ली। सरकार बदल गई, नेतृत्व बदल गया, फिर से वो सीएम की कुर्सी पर बैठ गए। लेकिन मनीष सिसोदिया की बात देखिए, वो जेल से बाहर आए, अभी तक कोई सुगबुगाहट इस बात की नहीं है कि सिसोदिया को सरकार में कौन सी जिम्मेदारी दी जाएगी, क्योंकि अरविंद केजरीवाल इंतजार कर रहे हैं अपनी जमानत का। और इसीलिए केजरीवाल ने फरमान जारी किया कि आप अभी सरकार की बात छोड़ दो, अभी आप संगठन पर ध्यान दो। मनीष सिसोदिया अभी पद यात्रा करें, विक्टिम कार्ड खेलें, संगठन पर ध्यान दें, यानी कि विधायकों को, नेताओं से मुलाकात करें, बैठे, कुछ स्ट्रेटजी बनाएं। स्ट्रेटजी ऐसे मनीष सिसोदिया नहीं बनाएंगे बल्कि अरविंद केजरीवाल बनाएंगे और उनके जो चमचे बेलचे हैं, यानी कि दुर्गेश पाठक, संदीप पाठक, दिलीप पांडे जैसे लोग, वो एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे और फिर ये दिखाने की कोशिश रहेगी कि मनीष सिसोदिया किसी तरीके से संगठन में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और तभी पूरे के पूरी भूमिका को बदल दिया गया। जिस व्यक्ति को अभी तक सरकार की जिम्मेदारी दी जा रही थी, उस व्यक्ति को संगठन की जिम्मेदारी दी गई और अरविंद केजरीवाल पूरी तरीके से अपने सरकार की जिम्मेदारी निभा रहा है। इसमें सबसे बड़ा कंफ्यूजन इसी बात को लेकर है कि अगर मनीष सिसोदिया को सरकार में शामिल कर लिया गया, यानी कि फिर से उन्हें मंत्री बना दिया गया, फिर से उन्हें डिप्टी सीएम बना दिया गया, तो फिर क्या होगा? डिप्टी सीएम बनते ही मनीष सिसोदिया के पास सारी पावर आ जाएंगे। फिर अरविंद केजरीवाल अगर कुछ समय और जेल में रहता भी है तो ऐसी स्थिति में सीएम पावरलेस हो जाएगा। सीएम की अनुपस्थिति में ही तो डिप्टी सीएम की भूमिका होती है, क्योंकि जब सीएम है तो डिप्टी सीएम एक तरह से केवल ऑनररी पोस्ट होता है, सम्मानित पोस्ट होता है, जिस मंत्रालय के जिम्मेदारी उसके पास होती है केवल उसी का मुखिया हो सकता है। पूरे राज्य या यूनियन टेरिटरी को वो निर्धारित नहीं कर सकता, देख नहीं सकता। इसलिए ऐसी स्थिति में जब अरविंद केजरीवाल जेल के अंदर है, सीएम की कुर्सी उनके पास है, तो अगर मनीष सिसोदिया डिप्टी सीएम बना दिए गए, मतलब वो सीएम की भूमिका में रहेंगे, अरविंद केजरीवाल के हाथों से सब खिसक जाएगा। और इसलिए उनको सरकार में नहीं बल्कि संगठन में एक्टिव रहने की बात की जा रही है, जिनको संगठन से पिछले 10-12 सालों से दूर रखा गया था, आज अचानक संगठन की जिम्मेदारी दी जा रही है और इस बात को लेकर कंफ्यूजन आम आदमी पार्टी के अंदर है। इतने गुट बन चुके हैं कि ये लग रहा है कि अब न कब विस्फोट हो, क्योंकि बैठक जो हुई, मीटिंग जो हुई, गोपाल राय के साथ मनीष सिसोदिया की मुलाकात हुई और उसमें यह माना गया कि 20 से ज्यादा ऐसे विधायक हैं जो कि अपने क्षेत्र में काम नहीं कर रहे हैं, उनके टिकट काटना पड़ेगा। ये लिस्ट 20 से ज्यादा विधायकों की काम को लेकर नहीं है, क्योंकि आज तक अरविंद केजरीवाल ने काम के आधार पर किसी भी विधायक का टिकट काटा नहीं और किसी भी प्रत्याशी को टिकट दिया नहीं। आम आदमी पार्टी का वो चेहरा बना रहना चाहता है, इसलिए टिकट देने के लिए काम करने वाले व्यक्ति चाहिए। ये कभी भी आम आदमी पार्टी के अंदर नहीं रहा, बल्कि ये लिस्ट उन विधायकों की है जो कि इस कंफ्यूजन के समय में आम आदमी पार्टी छोड़ना चाहते हैं। वो पेंडुलम की तरह हो चुके हैं कि उनको लगता है कि अगर मनीष सिसोदिया के साथ दिखाई पड़े, उनको कॉन्ग्रेचुलेट्स कर दिए तो फिर दूसरा गुट नाराज हो जाएगा। अगर उन्होंने आतिशी मार्लेना या सौरभ भारद्वाज के साथ खड़े होने का कोई भी बहाना नहीं छोड़ा तो फिर उसके बाद तीसरा गुट नाराज हो जाएगा। और अरविंद केजरीवाल तो ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, कौन किसके घर जा रहा है, किससे मुलाकात कर रहा है, किसके साथ मीटिंग कर रहा है, ये सारा ऑब्जर्वेशन अरविंद केजरीवाल कर रहे हैं। इसलिए मनीष सिसोदिया जब मीटिंग लेते हैं तो उस समय दुर्गेश पाठक का होना जरूरी होता है, दिलीप पांडे का होना जरूरी होता है, क्योंकि अब विभव इन मामलों से रहा नहीं देखने के लिए, क्योंकि वो भी जेल के अंदर है। तो अभी आंख का नाक जो बनाया हुआ है अरविंद केजरीवाल ने, वो दुर्गेश पाठक, संदीप पाठक और दिलीप पांडे जैसे लोगों को, और इसलिए हर मीटिंग में उसे भेजा जाता है, पल पल की खबर रखो, हर का रिकॉर्ड रखो। और इसलिए अभी स्थितियां ऐसी बन चुकी है कि मनीष सिसोदिया सरकार में शामिल तुरंत नहीं होने जा रहे, संगठन की जिम्मेदारी दी, दी, दी गई है और वो पदयात्रा करने पर तुले हुए हैं कि हम लोगों के बीच जाएंगे। लोगों के बीच जाएंगे नहीं, बल्कि लोगों के बीच जाना आपकी मजबूरी है, क्योंकि केजरीवाल ने फरमान जारी किया है कि जब तक वो जेल से बाहर नहीं होता तब तक आपको सरकार की जिम्मेदारी नहीं दी जाएगी। और यही कंफ्यूजन जो आम आदमी पार्टी के अंदर है वो विस्फोटक रूप लेने वाला है, क्योंकि ये बड़े नेता तो अपने अपने स्वार्थ में लगे हैं, अपने अपने गुटों में हैं, चाहे गोपाल राय हो या फिर कैलाश गहलोत हो या अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया के अलावा दिलीप पांडे, दुर्गेश पाठक जैसे लोग हो, राघव चड्ढा जैसे लोग हो, लेकिन जो विधायक हैं वो इतने कंफ्यूज्ड हैं, इतने परेशान हैं कि उनको लगता है कि ये चार गुटों में बनी हुई आम आदमी पार्टी में एक गुट के साथ जाने का मतलब है दूसरे गुट को नाराज करना, और अगर ऐसे कुछ दिन और रहा तो फिर हमारे लिए कोई विकल्प नहीं रहेगा, क्योंकि इन लोगों ने लिस्ट तैयार करना शुरू कर दिया है, हमारा टिकट काटना शुरू कर दिया है, अभी से ही ये तैयारी है। और इससे पहले कि ये हमें टिकट न दे, हमें पार्टी से लात मारकर बाहर कर दे, हमें खुद सोचना चाहिए कि आगे हमारे लिए कौन-कौन से विकल्प हैं। इसलिए इस कंफ्यूजन के दौर में आम आदमी पार्टी एक ऐसे विस्फोटक स्थिति में है कि कभी भी भयंकर विस्फोट हो सकता है और ये बिखर कर रह जाएगा। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।